अगस्त क्रांति को हरी झंडी दिखाई जा चुकी है। अब ये ट्रेन यहाँ से चल रही है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके की सजी धजी ट्रेन यहाँ से रवाना हो रही है और ये अलग तरीके का मौका है। ये मौका है भारत की आज़ादी को याद करने का, अमृत महोत्सव का। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से झंडी हिलाई जा रही है और तमाम लोग पूरे उत्साह के साथ इस ट्रेन को रवाना कर रहे हैं। यहाँ पर एक अलग ही नज़ारा, एक अलग ही तस्वीर आपके सामने है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये ट्रेन आगे जा रही है। ये ट्रेन मुंबई को जा रही है और मुंबई के लिए ये ट्रेन एक खास ट्रेन है क्योंकि अगस्त क्रांति राजधानी इसको बोला जाता है और यहाँ पर हम कह सकते हैं कि मुंबई से हजरत निजामुद्दीन के बीच में ये चलती है। पश्चिम Railway की ये ट्रेन है और यहाँ अलग-अलग फूलों से इसको सजाया गया है। तेजस का रैक है और कुछ ही दिन पहले ये तेजस का रैक शुरू किया गया था। इसमें जो सुविधाएं हैं वो कहीं ना कहीं यात्रियों को अपनी तरफ आकर्षित करती हैं। लेकिन आज एक खास मौका है। आज मौका इसलिए खास है क्योंकि आईएनए के जो स्वतंत्रता सेनानी हैं उन्होंने इसको हरी झंडी दिखाई है और ये जो हरी झंडी दिखाई गई है ये देश में लोगों के बीच में संदेश भेजने के लिए है कि आज़ादी बहुमूल्य है। बड़े संघर्ष के बाद ये आज़ादी मिली है और सभी को मिलजुल कर रहना है। अगर हम अगस्त क्रांति ट्रेन की बात करें तो 8 अगस्त 1942 को ग्वालिया टैंक मैदान जो कि मुंबई में है, वहां पर महात्मा गांधी जो कि देश के राष्ट्रपिता कहे जाते हैं, उन्होंने आवाज़ लगाई थी, उन्होंने नारा दिया था अंग्रेजों भारत छोड़ो। और उसके बाद एक अलग अलग तरीके का अलग जगह था, लोगों के अंदर जोश भर गया था और सन 42 में जो ज्योति जलाई गई थी वो जाकर हम कह सकते हैं सन सैंतालीस में 15 अगस्त 1947 को हमारा देश आज़ाद हुआ और उस आज़ादी के अब 75 साल हो गए हैं। 75 साल के लिए अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है और अमृत महोत्सव के लिए देश के अलग-अलग हिस्सों में जो इस तरीके की ट्रेनें जिनको आज़ादी की रेलगाड़ी कहा जाता है उनको हरी झंडी दिखाई जा रही है। और यहाँ पर अगर हम राजधानी दिल्ली की बात करें तो हजरत निजामुद्दीन से हरी झंडी दिखाई गई और ये एक खास मौका है। अगर हम दिल्ली डिवीज़न की बात करें तो एक और ट्रेन जिसको सत्याग्रह एक्सप्रेस कहते हैं उसको भी रवाना किया जाएगा इसी तरीके से। तो आज़ादी बहुमूल्य है, ये लोगों को याद रखना पड़ेगा। साथ ही साथ अगस्त क्रांति जैसी और ट्रेनें चलें ऐसी उम्मीद की जा सकती है, क्योंकि रेल यात्रियों को लगता है इस तरीके की ट्रेनें कहीं ना कहीं Railway के स्तर को बढ़ाती हैं। तो यहाँ हम एक बार फिर से कहेंगे कि जो देश की आज़ादी के लिए जिन लोगों ने कुर्बानी दी है उनको नमन करने का वक्त है। कैमरामैन डी के शर्मा के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, दिल्ली।